मैं आपसे प्यार करता हूँ, I love you. क्या तुम मुझसे प्यार करती हो? Do you love me? क्या तुम मुझसे साधी करोगी? Will you marry me? मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, I like you. मैं तुम्हारा होना चाहता हूँ, I wanna be you. मैं तुम्हारा होना चाहता हूँ मैं तुम्हारा हूँ मैं तुम्हारा हूँ I am your तुम मेरी हो You are mine तुम मेरी जिंदगी हो You are my life मैं तुम्हे पूजता हूँ I adore you मैं आपको ढूंडता हूँ I miss you या मैं तुम्हे ढूंडता हूँ I miss you आप खूब सूरत हो You are beautiful मेरी इच्छा है कि तुम मेरे पास होती I wish you were here with me मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ I am always with you आप बहुत हसीन है You are elegant आप बहुत हसीन है आप बहुत प्यारी हो You are very pretty You are pretty आप मनोहर हो You are tasteful आप लाखों में एक है You are one in a million आप लाखों में एक है तुम अपसरा हो You are nymph तुम अपसरा हो अलग दिख रही हो Look decent अलग दिख रही हो गुरिया लग रही हो Look like a doll चमक रही हो Look radiant चमक रही हो प्यारी लग रही हो Looking lovely प्यारी लग रही हो मन मोहक लग रही हो Looking ravishing तुम मनोहर हो You are winsome सुन्दर दिख रही हो You good looking जबान सम्हाल के Mind your language दूर हो जाओ Get away मुझसे दूर हो जाओ Get away from me दफा हो जाओ Get lost मैंने कहा दफा हो जाओ I said get lost चुप रहो तुम कुछ नहीं जानते Shut up You don't know anything मुझे गुसा मत दिलाओ Don't make me angry तुम नहीं सुधरोगे You won't change तुम कभी नहीं सुधरोगे You will never change यहां क्या बकवास चल रही है What the hell is going on there मैं आपसे तंग आ चुका हूँ I am fed up with you तमीज से बात करो Talk with manners तमीज से बात करो चिलाओ मत Don't shut Don't shut मैं तुम्हारा गुलाम नहीं हूँ I am not your slab मुझे उंगली मत दिखाओ Don't point your finger मैं तुम्हारे दात तोर दूँगा समझे? I will wrack your teeth Understand? मुझे क्या करना है? तुम मत बोलो You don't tell me what to do बेवकूफ मत बनो Don't be a stupid बाप पर जाने का नहीं Don't you dark take my father's name क्या मैं तुम्हें बेवकूफ दिखाई दे रहा हूँ Do I look like a fool to you? क्या कर लोगे तुम? What will you do? अवाज नीचे Lower your voice तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो How could you do this to me? फिर कभी ऐसा मत करना Don't ever do that again मुझ पर चिलाना बन करो Stop yelling me सूब परभात Good morning सूब परभात उठ जाओ Get up उठ जाओ दात को धूओ Brush your teeth दात को धूओ अपना मुह धूओ Wash your face नहालो Take bath जल्दी करो Hurry up तैयार हो जाओ Get ready नास्ता कर लो Have a breakfast Have a breakfast इसे साफ करो Clean it विद्याले जाओ Go to a school विद्याले जाओ इधर देखो Look here इधर देखो Look here कपरा पहनो Wear your clothes कपरा पहनो खुश रहो Be happy खुश रहो Be happy Bye बोलो Say goodbye Hello मत Don't move और कुछ Anything else क्या हुआ What happened क्या हुआ What happened दोबारा कोशिस करो Try again दोबारा कोशिस करो Try again क्या तुम पागल हो Are you crazy क्या तुम पागल हो Are you crazy क्या तुम पागल हो गये हो Have you gone mad क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है Are you out of your mind क्या तुम्हारा दिमाग खो गया है ? Have you lost your mind ? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ? How dare you ? मुझे इस तरह बात करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ? How dare you talk to me like that ? मुझे छूने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ? How dare you touch me ? तमीज से पेस आओ behave yourself बस इतना ही that's all वही रुक जाओ stop there मुझे दिखाओ saw me मुझे दिखाओ saw me किस लिए ? for what ? किस लिए ? for what ? समझ गया ? got it got it कोई समस्या है ? any problem ? कोई समस्या है ? any problem ? लेकिन क्यों ? but why ? लेकिन क्यों ? सांत हो जाओ calm down इसको परेंगे calm down फिर कब ? फिर कब ? then when ? way पहुँच गए ? they arrived way पहुँच गए ? काना फूसी मत करो don't whisper इसे खतम करें ? finish it मुझसे वादा करो promise me कोई दिक्कत नही ? no problem कोई दिक्कत नही ? चारो ओर देखो look around चारो ओर देखो आपकी बारी your turn आपकी बारी मुझसे जुरें join me मुझसे जुरें मैं छमा प्रार्थी हूँ I apologize मुझे माफ कर दो forgive me चुप रहें be quiet चुप रहें सांत रहो be calm सांत रहो मुझे अनुमती दें allow me यह सच है that's true यहां से जाओ go there मैं कहा था I said मैं कहा था मैं कहता हूँ I say मैं कहता हूँ मैं कहूंग I will say कितनी गर्मी है it's so hot कितनी ठंडी है it's so cold कितने बजे at what time कितने बजे वीडियो को लाइक कर देजी और चैनल को सब्सक्राइब कर लेजी अगर इंगलिस सीखना चाहते है तो कर उटकर बैटो sit up सीधे होकर बैटो sit up as straight sit up as straight ध्यान से देखो watch carefully ध्यान से देखो मुझे एक मोका दो give me a chance मुझे एक मोका दो उसे मेरे पास भेजो send him to me किसने कहा who said किसने कहा who said वह कैसे how that किस बारे में about what किस के बारे में about whom किसी तरह से in what way किसी तरह से यह लो tack it यह लो tack it बिल्कुल नहीं not at all बिल्कुल नहीं मुझे से पहले before me मुझे से पहले तुमसे पहले before you तुमसे पहले उससे पहले before him उससे पहले इससे पहले before it इससे पहले उससे पहले Before that, से पहले, सम से पहले, Before all, सम से पहले, उन से पहले, Before them, उन से पहले, रात से पहले, Before night, दिन से पहले राता तो before day, पहले से ही, Before hand, पहले से ही, आज से पहले, Before today, आज से पहले, पागल मत बनो, Don't be silly, पागल मत बनो, जगह खाली करो, इसी परकार के वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर दीजिए एक तरफ हो जाओ संभलकर संभलकर हाँ सही बात है तो इतना कहने से अच्छा बोल सकते हैं एक् disastly completely क्या खूब्हाव सवीत न क्या खूब सत्यानाज सत्यानाज कोwie सित यह ओ सिट सत्यानाज कि छी तो हाव डिसकास्टिंग बोल सकते हैं हाव डिसकास्टिंग जाने दो, let it be, जाने दो, बेसक, बेसक, of course, बढ़िया है, sounds good, बढ़िया है, sounds good, हर हाल में, in every condition, हर हाल में, किसी भी कीमत पर, at any rate, किसी भी कीमत पर, पलक जपकते ही, in the blink of eye, अस्त वैस्त हालत में, at sixes and sevens, बिना किसी काम के, at random, बिना किसी काम के, बहुत जल्दी, in no time, बहुत जल्दी, सुभा से साम तक, from down to dusk, from down to dusk, सिर से पाव तक, from tweet to tip, हर वक्त, round the clock, हर वक्त, की मदद से, with the help of, फिल्हाल, as of now, माफ कीजिएगा, या माफ कीजिए, excuse me, थोड़ी दया करो, saw some pity, कुछ मत कहो, don't say anything, हाल ही मैं, presently, मैं समझता हूँ, I understand, कोई बात नहीं, never mind, वह घमंडी है, he is a snob, बेकार मत बैठो, don't sit idle, हमेशा के लिए, forever, हिचकिचाओ मत, don't hesitate, सर्माओ मत, don't feel, say, अगली बार, next time, मैं तुमसे सहमत हूँ, I am agree with you, मुझे रोको मत, don't stop me, यह वाला, this one, मुझे याद दिला देन, remind me, क्या सब ठीक है, is everything okay, see you soon, जल्द ही मिलेंगे, see you tomorrow, कल मिलेंगे, वास्तव में, in fact, सान्त हो जाओ, calm down, एक बार और, once more, बस काफी है, that's enough, that's enough, बिल्कुल सही, exactly, बिल्कुल सही, exactly, बिल्कुल वैसा ही, exactly the same, exactly the same, जाने भी दो, let it be, जल्दी आना, come soon, जल्दी आना, come soon, लगे रहो, या लगे रहे, keep it up, कोशिस करते रहो, कोशिस करते रहो, keep trying, धोरा, इंतजार करें, wait a bit, देरी मत करो, don't delay, देरी मत करो, don't delay, अपना खयाल रखन, take care of yourself, सायद, सायद, मेवी, सायद, मेवी, जरा सोचो, just think, जरा सोचो, अन्दर आओ, come inside, अन्दर आओ, come inside, इतना नहीं, not that much, और बताओ, tell me more, और बताओ, tell me more, अच्छी कोशिस की, well tried, तुरंत जाओ, तुरंत जाओ, go at once, तुरंत जाओ, मेरे साथ क्या होगा, what will happen to me, क्या होगा, सिर्फ रहे क्या होगा, what will happen, मेरे साथ ऐसा होता है, it happens to me, हर समय यह होता रहता है, it happens all the time, यह कभी कभी होता है, it happens sometimes, तुम्हारी हिमत कैसे हुई यह कहने की, how dare you, say that, अंधेरा हो रहा है, it's getting dark, सुबह हो गई, it's morning, सुबह हो गई, अंधेरा हो गया, it's got dark, अंधेरा हो, it's got dark, मेरे साथ चलो, come with me, मेरे साथ चलो, come with me, मुझे बताओ, tell me, मुझे बताओ, रो मत, रो मत, don't cry, रो मत, मजे करो, मजे करो, enjoy yourself, मुझे जाने दो, मुझे जाने दो, let me go, मुझे जाने दो, धाइड़ी रखें, have patience, इसको patience परेंगे, धाइड़ी रखें, दर्वाजा बंद करो, shut the door, shut the door, खिर्कियां खोल दो, open the windows, खिर्कियां खोल दो, मेरे साथ आओ, come with me, मेरे साथ आओ, come with me, पंखा चालो करो, switch on the fan, तुम क्या चाहते हो, what do you want, मैं समझ गया, I see, मुझे आप से मिलकर खुशी हुई, I am glad to meet you, मैं औविवाहित हूँ, I am single, कपरे सुखा दो, put the cloths too dry, आलू छील दो, peel off the potatoes, संत्रा छील दो, peel off the orange, मैं घर पर हूँ, I am at home, वीडियो को लाइक कर देजिए और सुब्सक्राइब कर लिजे इसी पर करके वीडियो के लिए, तुम काउन हो, who are you, किर्फिया अंदर आएं, किर्फिया अंदर आएं, please come in, बस इंतजार करें, just wait, कोई दिक्कत नहीं, no problem, no problem, इसे दिल पर ना लें, don't take it to hurt, इसका दुरुपयोग ना करें, don't misuse it, इसका दुरुपयोग ना करें, कल मिलते हैं, see you tomorrow, कल मिलते हैं, see you tomorrow, मुझे तुम पर गर्व है, I am proud of you, मुझे तुम पर गर्व है, मैं आपको खुली आजादी देता हूँ, I give you complete freedom, आपको अपना वादा पूरा करना है, you have to fulfill your promise, तुम मुझे से होस्यारी कर रहे हो, are you trying to act smart with me, आप बहुत सरारती हो, you are too nutty, you are too nutty, जब तक मैं जिन्दा हूँ, खुस रहना चाहता हूँ, As long as I am alive, I want to be happy, मेरे पीछे आओ, follow me, मुझे अच्छे से पता है, साम तक आपकी हालत कैसी हो जाएगा, I very well know that, what will be your condition by evening, आप कैसे मनाओगे उन्हें, how will you convince him, आप मुस्कुरा क्यों रहे हो, why are you smiling, आपको देख कर मैं बहुत खुस हूँ, I am very happy to see you, I am very happy to see you, क्या यह आपका है, क्या यह आपका है, is it yours, सब कुछ मुझे ही करना परता है, I am the one who does everything, यह कल तक हो जाएगा, it will be done tomorrow, मेरा सच में यही मतलब है, I really mean it, मेरा सच में यही मतलब है, सयम रखे, control yourself, सयम रखे, वही तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, that's what I am trying to tell you, तुम वहाँ हो, तुम वहाँ हो, are you there, बधाई हो, बधाई हो, congratulations, सही करो, सही करो, do it right, मुझे तुम से नफरत है, I hate you, मैं उब गया हूँ, I am bored, मैं उब गया हूँ, I am bored, ऐसा होता है, that happens, धी में चलो, slow down, slow down, अगला है, मैं ऐसा सोचता हूँ, I think so, मैं ऐसा सोचता हूँ, I think so, मैं छोड़ता हूँ, I quit, मैं छोड़ता हूँ, I quit, अज से आप इसको यूज करना शुरू कर दीजिए, मैं खो गया, I am lost, इंगलिस में बोलेंगा, I am lost, मैं खो गया, मैं घर पर हूँ, I am at home, मैं घर पर हूँ, I am at home, अगला सेंटेंस है, मैं वादा करता हूँ, I am, sorry, I promise, मैं वादा करता हूँ, I promise, मैं मना करता हूँ, I dislike, Limes में मना करता हूं आप वीडियो को लाइक कर दीज़े और एंगली सिखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लिजी चन्ल牛 समयत्स मशंतisen अप समय समगों टाइंस अप सम्समा टाइम contracting vy sondern दो दो इंग्लिश हमें इसको aş wears thing only जाने दो एलेट्स गो हमेरा नेक्स संटेंस है इतना समय से तना समय सो लॉंग इंगली समें बोलेंगे थिटना समय मजए करो have fun मजए करो इंगलेसमेंगे have fun अगला मारा सेंटेंस है मैं भी ऐसा ही करूं so do I में भी आईसा ही करूं so do I कितना how much English में कितना को बोलेंगे how much कितना next है कितने how many देखे कितना how much कितने how many आपके बाद after you आपके बाद English में बोलेंगे after you पहले आप पहले आप you first पहले आप you first मेरी दावत माई ट्रीट मेरी दावत माई ट्रीट हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है सौभाग्य सौभाग्य गुड लग किसी को विस्ट करते हैं गुड लग मेरे पीछे आओ फॉलो मी अक्सर आपने फिल्मों में इसका यूज दिखा होगा मेरे पीछे आओ फॉलो मी बोलते हैं रहने भी दो रहने भी दो फ ओरगेट इट रहने भी दो या इससे भूल जाओ एक ़ी बात है ध्यान रहे फसकर आओट धियान रहे इस इट यूर्स क्या या तुम्हारा है तो भी यही संटेंस होगा वहाद चला गया है वहाद चला गया है वीडियो को लाइक कर दिजिए काफी अच्छा है आपके लिए संयम रखे पंच्रॉल यूर्सेल्फ यह अपने आपको नियंत्रेत रखे एक ही बात है अच्छा लगता है अच्छा लगता है इसको बोलेंगे तुम वहाँ हो तुम वहाँ हो बधाई हो किसी को विज़ करेंगे बधाई हो तो इंगले इसमें सही करो डू इट राइट मुझे तुमसे नफरत है मुझे तुमसे नफरत है मैं उब गया हूं इंगली कितना आसान है बोलना इसा होता है इसा होता है दहीमे चलो या धीरे चलो दहीमे चलो दहीमे चलो आराम से रिलेक्स उसे समय लेने दो लेट हीम टेक टाइम उसे समय लेनो, ले टेहीं, टेक टाइम इन सारे sentences को आप लिख लीजिए ताकि कभी भी आप बोल सकते हो मुझे गुसा मत दिलाओ Don't make me angry अगला sentence है, समझने की कोशिस करो Try to understand समझने की कोशिस करो, Try to understand अगला sentence है, अपने बाल बना लो Comb your hair Comb your hair समय की नजाकत को समझो Understand the delay of time वीडियो को लाइक कर देजिए सबस्क्राइब कर लेजे, इसी परकार के वीडियोज के लिए बहाने मत बनाओ Don't make excuses मुझ पर एहसान मत करो Don't favor me Pronunciation समझे Don't favor me अगला है, वो दबे पाउं कमरे में गुसा He tiptoid into the room दबे पाउं चलो, walk on the tiptoid Tiptoid मतलब दबे पाउं, walk on the tiptoid खाना लगा दो, serve the food खाना लगा दो, serve the food अगला sentence है, मुझे ठंड लग रही है I am feeling cold मुझे ठंड लग रही है तो I am feeling cold जाकर सो जाओ, go and sleep अगर बोलना हो, जाकर सो जाओ तो go and sleep, English में बोलेंगे मुझे नहाने दो, let me take a bath टेक बात मतलब होता है नहाना या सनान करना अगला है, अंधेरा हो गया है It's become dark अंधेरा हो गया है, it's become dark उसे गाली मत दो, don't abuse him उसे गाली मत दो Don't abuse him, abuse मतलब गाली देना होता है अंधेरा हो रहा है It's getting dark अंधेरा हो रहा है, it's getting dark उसे विदा कर दो See him off उसे विदा कर दो, see him off Next sentence है दिल पे मतलो Don't take it to hurt सर्ट उतार लो Take off the shirt Take off the shirt सर्ट पहन लो We are the shirt सर्ट पहन लो We are the shirt जूते उतार लो, take off the shoes, जूते उतार लो, take off the shoes, अगला sentences हैं, जूते पहन लो, put on the shoes, रोटियां सेख लो, back the chapaties, chapaties मतलब रोटियां, back the chapaties next sentence है, आटा गूंत लो, neat the floor, floor मतलब होता है आटा, रोटि कैसे बनाए, how to roll the chapaties, रोटियां बेल लो, roll the chapaties, धूप सेख लो, bask in the sun, धूप सेख लो, bask in the sun, मुझसे पंगे मतलो, do not mess with me, do not mess with me, जिद मत करो, don't be a stubborn, don't be a stubborn अगला sentence समझते हैं, बकवास मत करो, don't talk nonsense, nonsense मतलब बकवास करना, बकवक मत करो, don't prattle, या stop your gap वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अगर अच्छी लग रहे हैं, तो इसारा मत करो, do not gesture, इसारा मत करो, अगला हमारा sentence है, हमने वाकई में जिंदगी जी, we really lived life, हमने वाकई में जिंदगी जी, बहुत मजा आया, enjoyed a lot, बहुत मजा आया, enjoyed a lot, दुबारा कम मिलेंगे, दुबारा कम मिलेंगे, when will we meet again? अगला sentence है, चालाक मत बनो, don't be smart, नंगे पायर मत चलो, don't walk, bear foot, तुम डरपोक हो, you are coward, तुम अंगरेजी सीखोगे, you will learn English, इसको इंगलेजी में बोलेंगे, you will learn English, India जीतेगी, इंडिया विल वीन, इंडिया जीतेगी, अगला है, तुम में कला है, you have the art, तुम में कला है, you have the art, तुम सीख जाओगे, you will learn, driving सीख लो, learn driving, driving सीख लो, learn driving, next sentence है नोकरी ढूंड लो find a job job मतलब नोकरी find a job नोकरी कर लो दोनों में different है ढूंड लो और कर लो start a job नोकरी कर लो start a job उसे मत घुरो don't stare at him उसे मत देखो don't look at him उसे मत देखो don't look at him बारिस हो रही है it's running फोन आ रहा है the phone is ringing अगला sentence है हमारा machine चालू करो switch on the machine और अगला है machine चलाओ तो चालू करो चलाओ में बहुत different है तो operate the machine नेक्स्ट सेंटेंस है ac on करो switch on the ac ac on करो switch on the ac सुबह हो गई it's morning सुबह हो गई it's morning अगला sentence समझते हैं वीडियो को लाइक कर दीजे टच उड़ टच उड़ का अर्थ होता है कहीं नजर ना लगे touch wood अगला है hurry up hurry up मतलब जल्दी करो hurry up जल्दी करो चलिए next sentence हमारा है well done dear well done dear मतलब sabbas प्यारे well done मतलब sabbas और dear मतलब प्यारे I will try my level best मैं पूरा परियास करूंगा I will try my level best next sentence है that's so kind of you that's so kind of you आपकी बरी किरफा है और last sentence है it's all yours इसे अपना ही समझे वीडियो को लाइक कर दिए यदि तुम्हारी आईसी मर्जी हो तो if you wish so यह अच्छी यादत है that's a good habit इसी परकार से next sentence है यह दसवे साल में है this is in the 10th year यह मैं जानती हूं that I know दोस्तों इसी परकार के नएने वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं अगला sentence है यह अच्छी बात है it's a good thing मेरे पास फूटी कवरी भी नहीं है I am quit penniless next sentence है मैं तुम्हारी मुस्किल समझती हूं I understand your problem या difficulty दूसरा है मैं तो सच में भूल गई थी really I had forgotten I had forgotten about it मैं ने तुम्हें दो बार बुलाया I called you twist यदि तुम्हारी ऐसी मर्जी हो तो if you wish so मैंने तुम्हें दो बार बुलाया I call you twist तीन वार रहे तो त्रेस फोर्थ चार बार रहे तो भगवान की किरपास है बाइदा grace of God मुझे पूरा विश्वास नहीं I am not sure मुझे पूरा विश्वास नहीं I am not sure भगवान की किरपास है by the grass of God अगला sentence है मुझे बैठने के लिए कुर्सी दो give me a chair to sit on मुझे भी थोरा थोरा याद आता है I also अगला sentence है मेरी कसम खास swear by me पर तुमने जवाब ही नहीं दिया but you didn't answer या बोल सकते हैं don't matter पीछे हटो move back बरबराना मना है don't matter पीछे हटो move back या आगे चलो go ahead आगे जाओ अगला sentence है बाजार आजकाल मन्दा है market is market is dull days भगवान की कसम खा swear by God या और किसी का नाम भी ले सकते हैं यहां पर राम की कसम खा सियाम की मुहन की तो swear by Ram swear by सियाम जिसका नाम लेगे वहाँ पर उसका sentence में नाम दे लेंगे नेक्स सेंटेंस है तुम कहां थे where had you been तुम ठीक कहते हो you are right तुम कहां थे where had you been तुम ठीक कहते हो you are right अगला sentence इसी परकार से आएगा जैसे कि तुम भी मेरा इंतजार कर सकते थे YouTube could wait for me तैयार हो जाओ get ready तुम भी मेरा इंतजार कर सकते थे YouTube could wait for me तैयार हो जाओ get ready अगला sentence है दूर हो जाओ get away या go away क्या तुम्हें कम सुनाई देता है are you hard of hearing क्या तुम्हें कम सुनाई देता है are you hard of hearing दूर हो जाओ get away अगला sentence है खाना तो क्या वहां तो पानी भी नहीं मिला खानो तो क्या वहां तो पानी भी नहीं मिला not to speak of food even water was not available there खुसर फुसर मत करो no murmuring खुसर फुसर मत करो no murmuring चाय लाओ bring tea चाय लाओ bring tea जल्दी जाओ go at once यहां पर चाय लाओ के जगा पर पानी लाओ बोल देते हैं तो उस sentence को इंगलिस में बोलेंगे bring water दूद लाओ bring milk काना फूसी मत करो don't whisper कितनी पुरानी बात लगती है it seems to be a long way back कुछ भी हो मैं तुम्हारे साथ हूं कम what may I am with you क्या कोई खास बात है is there anything special क्या कोई खास बात है is there anything special अगला sentence है क्या तुम्हें कम दिखाई देता है are you weak of sight क्या तुम्हें कम दिखाई देता है are you weak of sight उसका कोई मतलब उसका कोई अपना मतलब है He has his own acts to drink अगला sentence है ओ मैं तो बिलकुल ही भूल गई ओ नो it's totally slipped my mind उसके लिए मुझे सोचना परेगा For that I shall have to think सुरू मत हो जाओ, don't start सब के सब निकम्मे हैं, all of them are good for nothing सुरू मत हो जाओ, don't start अगला सेंटेंस है हम आ गए, here we are इसे मेज पर रखो, put it on the table हम आ गए, here we are इसे मेज पर रखो, put it on the table सी परकार से अगला सेंटेंस है उन्हाँने मेरा मजाग उराया और मुझे गंदे गंदे नामों से बुलाया दे मेट फन अफ मी एंड काल मी नेम्स वह आ गया, here he is वह आ गया, here he is वैसे मुझे भी अब उतनी भूख नहीं है, by the way I am not that hungry now वह इतनी समझदार है, उसे फालतू की सलाह मत दो She is sensible enough, don't give the necessary advice वह किसी के बारे में नहीं सोचती, सिवाए अपने She never thinks about anyone but herself वह laptop पर, sorry, वह laptop पर काम कर रहा है He is working on the laptop वह, मानि यहाँ पर है mobile तो, मानि यहाँ पर है mobile लगाते है लरका गया हाथ से, मैं कह रहा हूँ Your son is spoiled, I am telling you लेकिन आप हमेशा बहाने बनाते हैं बस But all you ever do is net excuse लरका गया हाथ से, यहाँ पर लरकी रहे तो, यहाँ पर son के जगा पर डावटर लगा सकते हैं लेकिन तुम्हारे साथ थोरा सा खालूंगी But I will have a little bit with you लेकिन भया भी तो laptop पर लगा हुआ है But brother is also in grocery with his laptop Last sentence, लेकिन मेरा पेट भरा हुआ है But I am full येलो, चाय पियो, here you are, have some tea येलो, चाय पियो, here you are, have some tea लेकिन मेरा पेट भरा हुआ है But I am full अगला sentence है रिया, मैं खाना लगा रही हूँ, तुम टेबल लगा हू रिया, I will serve the dinner You set the table रिष्टे खुद चल कर घर पर आएंगे Sweaters will come knocking your door रो मत वरना make-up बह जाएगा Don't cry और your make-up will run लगता है कुछ धंग से खाती पीती नहीं It seems you don't eat much लगता है कुछ धंग से खाती पीती नहीं It seems you don't eat much मैं कुछ नहीं जौनती आप इसे ठीक करवादो बस I don't know anything, you just get it fixed मैं क्या शुरू हो गई What did I start? मैं क्या शुरू हो गई What did I start? अगला sentence है मैं तो उसके भले के लिए बोल रही हूं I mean well for her मैं भूख से मरा जा रहा हूं I am extraving मैं तो उसके भले के लिए बोल रही हूं मुझे तुम पर रत्ती भर भरोसा नहीं है I don't trust you one bit मुझे तुम पर रत्ती भर भी भरोसा नहीं है I don't trust you one bit मैं इसके लिए पैसे जमा कर रही थी I was saving up for it मैं आ गया Here I am मैं इसके लिए पैसे जमा कर रही थी I was saving up for it मैं आ गया Here I am ममी का बहाना मत बनाओ Don't use mommy as an excuse ममी पापा आ गय Mom है Dad is ममी का बहाना मत बनाओ Don't use mommy as an excuse शोज मम्मी पापा ये अगये मों है डैड इस हाँ फुट घंच यह मॉम्घ तॉछ मैंट्नला स त्छें कर देंगे मुझे अपना नंबर मेसेज कर देना थे taxed me your number पूरा दिन मैं खरा रहा और मैं बहुत ठक गया हूं I have been standing up all day and I am really tired पैसे पेर पर नहीं उगते, money doesn't grow on the trees, on trees ममी पापा हम लोग को यहीं न कहते हैं, पैसे पेर पर नहीं उगते, money doesn't grow on the trees, sorry on trees freeze नहीं चल रहा है, freeze isn't working, freeze नहीं चल रहा है, भगबान कसम मैं कुछ नहीं जानता, I don't know anything, I swear to God भाया भी तो फोन में घुसा हुआ है, brother is also engrossed with his phone, I don't know anything, I swear to God भगबान कसम मैं कुछ नहीं जानता, last sentence है, तुम्हारे बिनो तीन दीन कैसे कटेंगे, how will I spend all these days without you, तुम्हें इस स्कूटर के लिए पैसे किस ने दिये, who gave you the money for this स्कूटर, फिला सेंटेंस है, तुम्हें पता है, आज तो कमाल ही हो गया, you know what, something amazing happened today, पापा कभी भी यहां आते ही होंगे, father will be had any minute now, तुम्हें पता है, आज तो कमाल ही हो गया, you know what, something amazing happened today, पापा मुझे एक बाइक दिला दीजिये, dad, please buy me a bike, dad, आप जो बोलेंगे, मैं वही करूँगा, dad, I will do whatever you asked me to do, पापा मुझे एक बाइक दिला दीजिये, dad, please buy me a bike, dress के लिए दुखी मत हो छोटा, सातो दाग है, दिख भी नहीं रहा, don't get upset about the dress, it's just a little stand, it's no even visible, तुम कपरों पर बहुत पैसे खर्च करते हो, you spend a lot of money on clothes, तुम किस बारे में बात कर रही हो, what are you talking about, तुम्हारी तरह फालतू की chatting नहीं कर रहा हूँ, he isn't chatting unnecessarily like you, what are you talking about, तुम किस बारे में बात कर रही हो, अगला sentence है, क्यों बच्चों जैसी बाते कर रहे हो, what are you throwing tantrums like a child, छोटी छोटी बात पे नाराज नहीं होते, don't get upset over like things, अगला sentence इसी परकार से है, जब पहुत जाओ तब message कर देना, text me, when you rich traffic में फंस गया था, I was stuck is traffic, I was stuck is traffic, traffic में फंस गया था, जब पहुत जाओ, तब message कर देना, text me, when you rich, ठीक है, करवा दूँगा, all right, I will get it fixed, क्या तुम भी वही सोच रहे हो, जो मैं सोच रही हूँ, are you thinking what I am thinking, क्या तुम भी वही सोच रहे हो, जो मैं सोच रही हूँ, are you thinking what I am thinking, next sentence है, क्या तुम्हे मेरी याद आती है, do you miss me, क्या तुम्हे लगता है कि तुम मुझे अपनी चिक्नी चुपरी बातों से बेवकूफ बना सकते हो, do you think, do you think you can fool me, with you, silicon words, क्या तुम्हे मेरी याद आती है, do you miss me, next sentence है, क्या रिया इतनी सुबह सुबह नास्ता कर लेती है, does Ria has breakfast so early in the morning, क्या लेकर सुरू हो गई, why have you started, क्या लेकर सुरू हो गई, why have you started, कितना समय लगेगा, how long will you take, अब मेरे चैनल की सादिस्ता लें, सब्सक्राइब माई चैनल नाव, आपकी जितनी तारीब की जाए, उतनी कम है, no words are enough to complimentary, मैं उसका भलात चाहता हूँ, I wish well for him, अगर उसकी भी रहे, तो for her होगा यहाँपर, मुझे उसकी कमी खलती है, I miss him, वो इतनी खूबसूरत है कि मैं उस पर फिदा हो गया, she is so beautiful, that I feel for her, next sentence है, यह गिलास जूठा है, अर्थात जूठा है, it's a used glass, यह पानी जूठा है, this water is defilled, जूठा अर्थात जूठा को ही जूठा यहाँपर बोला गया है, next sentence है, time का कुछ पता नहीं, कभी भी कुछ भी हो सकता है, time is unprecedented, anytime, anything can happen, बालों को सुलजा लो, detangle your hair, बालों को सुलजा लो, अर्थात बालों को सिधा कर लो, सुलजा लो, next sentence है, तुम किसी से टकरा गये क्या, did you call it with someone or something, वहाँ तक जाओ, go up to that point, वहाँ तक जाओ, go up to that point, next sentence है, करवट लेकर सोना, turn to the right, या left side, will sleeping, तुम बहुत खास रही हो, you are so coughing badly, यहाँ पर देखिये, करवट लेकर सोना, turn to the right, या left side, will sleeping, जब हम लोग करवट लेते हैं, तो यहाँ पर यह नहीं बताया गया है, आज मैं जानना चाहती हूँ, कि आज काल तुम कहां लगे रहते हो, I want to know today, where do you remain engaged, now a days, next sentence है, मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, या मैं प्रार्तना कर रहा हूँ, I am offering prayers, या नमाज, बच्चे की नजर उतार दो, catch of the evil eye of the child, यहाँ पर दोस्तों नमाज या प्रार्तना दोनों एक ही बात होता है, next बढ़ते हैं, बालों को खोल दो, your hair, तुम बार बार कंबल क्यां उतार देते हो, why do you take off your blanket, frequently, बालों को खोल दो, your hair, इसी परकार से हमारा next sentence है, अभी मैं गिर जाती, I would have just fallen, मैं बस गिरते गिरते बची, I had just a narrow step from falling, इसको रिपीट करता हूँ, अभी मैं गिर जाती, I would have just fallen, तो जब हम लोग गिर जाते, तो इस परकार से बोलते हैं, बच्चा गिर जायेगा, ठीक से पकरो, अभी मैं बच्चा गिर जायेगा, ठीक से पकरो, अभी मैं बच्चा गिर जायेगा, नेक्स सेंटेंस है, चादर में दाग लग जायेगा, अभी मैं गिर जायेगा, आतेश समय वो लेके आना, यहां पर वो आने का मतलब कोई चीज हो गया, जम किसी को आदेश देते हैं, कुछ लेकर आना तो इसको इस करिका से बोल सकते हैं, नेक्स सेंटेंस है, आतेश समय वो कर के आना, डूअ फ़ detention है, वो मेरा बहुत करीबी है, He is very close to me, वो मेरा बहुत करीबी है, He is very close to me, नेक्स सेंटेंस है, सब खिरकियां बंद कर दो, सब खिरकियां बंद कर दो, सारी गलती आपकी है, it's all your fault, यहां पर खिरकियां के जगा दर्वाजे रहे, तो हम बोल सकते हैं, सब दर्वाजे बंद कर दो, सब आल दा दोर्स, next sentence है, हमारे बीच ऐसा कुछ नहीं है, यहां कानून के विरुद्ध है, it is against the law, आँखों में खुजली हो रही है, I have itchy eyes, इसके बाद हमारा next sentence है, उसकी आँखे लाल है, her eyes are red, इस sentence को हम अलग तरीका से भी बोल सकते हैं, जैसे कि राम की आँखे लाल है, राम's eyes are red, उसके कान में दर्द है, he has an ear edge, इसे परकार से हमारा next sentence है, उसके दोंत निकल रहे हैं, she is cutting teeth, उसके दोंत निकल रहे हैं, she is cutting teeth, इसी परकार के, और भी वीडियोज के लिए, हमारे चनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, आज मुझे बहुत खांसी आ रही है, I am coughing a lot today, आज मुझे बहुत खांसी आ रही है, I am coughing a lot today, इसी परकार से next sentence है, इसके बाद हमारा next sentence है, आज मेरी तब्यद बहुत खराब है, I am feeling quit ill today, आज मेरी तब्यद बहुत खराब है, I am feeling quit ill today, इसी परकार से हमारा next sentence है, आज सुबह मेरी कुछ देर तक लगातार खांस्ता ही रहा, I had a coughing fit this morning, आज सुबह मेरी कुछ देर तक लगातार खांस्ता ही रहा, I had a coughing fit this morning, इसी परकार से next sentence है, उसका एक दांत हिल रहा है, वन आफ हर टीथ is loose, उसका एक दांत हिल रहा है, तुम उसे जितना याद करोगे वो उतना ही याद आएगी मुझे ये करना ही करना था I had to do this by all means मुझे ये करना ही करना था I had to do this by all means next sentence है मुझे हर हाल में इंग्लीज सीखनी है I have to learn English by all means मुझे हर हाल में इंग्लीज सीखनी है I have to learn English by all means उसी परकार से next sentence है अचानक से मेरे पैर की नस चट गई Suddenly I had a cramped leg दर्द बना हुआ है The pen is constant दर्द बना हुआ है The pen is constant इसी परकार से next sentence है पेट की नस चट गई थी I had goat a stomach cramp पेट की नस चट गई थी I had goat a stomach cramp दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारी चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्र सब्सक्राइब करें पेट भारी सा लग रहा है I have a bloated filling पेट भारी सा लग रहा है I have a bloated filling इसी परकार से next sentence है पेट में कुछ अजीब सा लग रहा है I have got a strange feeling in my stomach पेट में कुछ अजीब सा लग रहा है I have got a strange feeling in my stomach इसी परकार से next sentence है उसके दोंत में कीरा लग गया है He has a cavity in his tooth उसके दोंत में कीरा लग गया है He has a cavity in his tooth next sentence है उसके दोंत सरने लगे हैं Her teeth have begun to dizzy इसी परकार से next sentence है उसे जुखाम हो गया है She has a cold जुखाम हो गया है She has a cold जोस्तों, अपने शीखना चाते हैं तो हमारे चैनल में जरूटू जूरे उसे बहुत तेज बुखार है She has a high fever उसे बहुत तेज बुखार है She has a high fever इसी प्रकार से next sentence है गीले कप्रे उतार दो वर्ना जुकाम हो जाएगा टेक आफ दोज वेट प्लॉट्स या इसको दूसरी तरिगा से बोलेंगे यू विल कैच अ कॉल्ड गीले कप्रे उतार दो वर्ना जुकाम हो जाएगा उसी प्रकार से next sentence है उसका पूरा शरीर सुझा हुआ है He has solemn all over उसका पूरा सरीर सुझा हुआ है He is solemn all over इसी प्रकार से next sentence उसका माथाद जल रहा है His forehead is burning किसी डॉक्टर को जल्दी बुला लाओ Fetch a doctor quickly इन sentences को आप दो तिन वार रिपीट कीज्ये इस से आप वोई याद हो जाएंगे वह इतना कम्सिन है कि वह इस लर्की का बाप नहीं हो सकता "'He is so young that can not be the father of this girl'' वह इतना कम्सिन है कि वह इस लर्की का बाप नहीं हो सकता he is so young that he cannot with the father of this girl यहां कमसिन का मतलब जवान यंग होता है मैं सोकर उठा ही था कि वह आ पहुचा as I got up from bed he arrived मैं सोकर उठा ही था कि वह आ पहुचा as I got up from bed he arrived next sentence है कुदने से तुम्हें पैर में मोच आ सकती थी jumping could have as friend your ankle कुदने से तुम्हें पैर में मोच आ सकती थी jumping could have as friend your ankle next sentence है कम से कम तुम किसी को भेज तो सकते थे at least you might have sent someone कम से कम तुम किसी को भेज तो सकते थे at least you might have sent someone और हमारा next sentence है उसने प्रस्नों की जहरी लगा दी he put a value of questions उसने प्रस्नों की जहरी लगा दी he put a value of questions इन sentences का उप्योग हम अधिकतर क्या करते हैं क्लास में तो चलिए हमारा next sentence है किताब पर जिल्द लगा दो put a cover on the book जिल्द जो हम कभर लगाते हैं किताब पर उसी को बोलते हैं किताब पर जिल्द लगा दो कि वह हार्मोनियम बजा सकता है कि ही किन प्लै ओन दा हार्मोनियम वह हार्मोनियम बजा सकता है कि कें प्लै ओन दा हार्मोनियम वह हार्मोनियम बजा सकता है यहां पर हर्मोनियम के जगा ढोला इस था सःओ स्पैलिंग चेंज होगा लफा से पेस आओ विहफ वलेटली में टा छेतु से पेस आओ भीफ पोलेटली तो छीलिखेंटे रहां नेक्ट्थ ब्रीक्च में फल लगे हैं, the tree is wearing fruit, the tree is wearing fruit, मेरा ग्लस लाइड है, मैं आपका बहुत अनुगिरिहत हूं, I am much obligate to you, I am much obligate to you, उसकी नशनस में स्रारत भड़ी है, he is much heaviest to the core, he is much heaviest to the core, उन्होंने आखे जुका ली, he lowered his eyes, he lowered his eyes, किस्मत अपने हाथ में होती है, man is the master of his fate, man is the master of his fate, एक हाथ में ताली नहीं बज़ती, it takes to to make a quiral, उसकी आँखों में लज्जा है, there is modesty in her eyes, मानिये या ना मानिये, या तो सच है, believe it or not, it is true, गाउं वाड किचपेट में आ गया, the village was encircled by the flood, मामला टिदा है, the matter is complicated, the matter is complicated, वाह कितना भी प्रिश्लम करे, पास नहीं हो सकता, होईवर हाड ही लेवर्स, he cannot pass, he cannot pass, उसकी मजाल नहीं, जो मेरा सामना करे, he has not the neighbor to face me, he has not the neighbor to face me, वाह मुझे राज्ते मेला, I met him on the way, उसने अपने लड़की की साधी की, he got his daughter marriage, मुझे भूक लगी है, I feel hungry, यह भूल मत करना, नभूल मत करना, don't make this mistake, don't make this mistake, शोड मच रहा है, एन्वाइज is going on, एन्वाइज is going on, मैं अपनी गल्ती मानता हूँ, admit my mistake, admit my mistake, आखिर आपका क्या मतलब, after all what do you mean, after all what do you mean, यह मेरे मन की बाद हुई, this is just what I wanted, this is just what I wanted, मेरा मन वहा नहीं लगता, I don't feel at home there, I don't feel at home there, उसे बात मत करो, उसे बात मत करो, don't talk to him, don't talk to him, बात मत बढ़ाओ, don't push the matter too far, don't push the matter too far, क्या वात है, क्या वात है, what is the matter, क्या वात है, what is the matter, और ही कुछ को, say something more, मुझे बुखार आ गया है, I have a fever, I have a fever, ऐसा हम लोग यूज क्या करते हैं, उसका सरी भाडी है, his body is bucky, his body is bucky, मैं मजे में हूँ, I am all right, मैं ठीक हूँ, इस जिगा भी जूज कर सकते हैं, उसकी बागदोर मेरे हाथ में है, he is under my control, घर बन गया, the house has been constructed, मैं परपाद हो गया हूँ, I am ruined, जब कोई दोस्तो धोखा खा जाता है, तो ऐसा ये बात बोलता है, I am ruined, तुम बहुत बहस करते हो, you argue too much, मैं केबल नया चाता हूँ, किरफवा नहीं, all I ask is affair deal and no favor, शुक्रवार को वजार लगता है, the market is held on Friday, the market is held on Friday, शुक्रवार को वजार लगता है, उसकी पुकार हुई, his name was called out, उसकी पुकार हुई, his name was called out, वह चार मिनट में एक मिल दोटता है, he runs a meal in four minutes, वह चार मिट में एक मिल दोटता है, बको मत अपना काम करते दोट, don't talk, no sense, go on with your work, मैं जितना कमाता हुँ, उसका दस गुना वह कमाता है, he earns 10 times as much as I do, he earns 10 times as much as I do, समय किसी को नहीं छोड़ता, time aspers none, time aspers none, समय किसी को नहीं छोड़ता, इसका अंगलेश होगा, time aspers none, इससे काम नहीं चलेगा, it will not do, it will not do, इससे काम नहीं चलेगा, it will not do, तुम अपने आपको विगार रहे हो, you are spoiling yourself, you are spoiling yourself, तुम अपने आपको विगार रहे हो, मैं भी गरीवी का मदा चक चुका, I have also had a taste of poverty, I have also had a taste of poverty, वहां बरा सा लगता है, वहां बरा सा लगता है, he looks rather death, he looks rather hell, मुझे उसकी हालत पर रोना आता है, I feel pity for him, I feel pity for him, उसकी मुझे उसकी हालत पर रोना आता है, थाइसन तु देखा देखी बढ़ता है, थाइसन SPH by blind initiations, थाइसन SPH by blind initiations, कोल मत दोरो, don't pack flour,